इस विडियो में हम सीखेगे कि non-perfect square numbers के square root कैसे fine किये जाते हैं और वो भी division methods है division methods यानि कि वो square roots हम fine करने वाले है जो irrational है मतलब कि उसके answers कभी भी perfect नहीं रहेगे point के बाद कोई न कोई number आते ही रहेगा तो यह करने के पहले हम यह सीख ले कि सबसे पहले square roots fine करने के लिए digits को group करना रहते है दो दो की groups बनाने रहते है जैसे कि यह है first number 10 10 10 तो सोचो कि इसके बाद एक decimal point है हम 10 को 10.0 या और एक 0 और एक 0 और एक 0 इस तरह से जिपने चाहिए उतने 0 लगा सकते हैं तो अभी हमें decimal point से जब इसका square root find करेगे तो हमें 4 decimal places तक इसका answer मिलेगा उसी तरह से 144.4 तो decimal point से यह 44 का एक group हो जाएगा या लखना दूदू का group बनाना है और यह 1 अकेला ने रहेगा similarly यह 4 अकेला ने रहेगा हमें एक 0 लगाना है और 40 का एक group बनाना है और फिर हर 2 0 का एक group बनते रहेगा और हमें उतने यह 0 लगाने जुतना की decimal point के बाद हमें answers चेकिए हम इसको एक example में बाते देखने बादे similarly यहाँ पर अगर ग्रूप बनाना है तो decimal point से start का तो हो यह 42 का group 65 का group और 35 का group और फिर 2 0s के group बनाते रहेगा similar decimal point यहाँ पर है तो 37 का एक group फिर 41 का दूसर ग्रूप और 25 का थिसल पर तो 2 2 के group बनाने 15 का group 63 का group और यह 1 अकेला है तो कम से कम 1 0 लगातर 10 का एक group बनाएंगे similarly point के पहले है 54 तो 54 का एक group यह 2 0s का group और यह 1 अकेला रहेगा similarly यह 2 0s का एक group यह 14 का एक group और 3 के बाद एक 0 लगातर हमें एक group बनाना है तो square root find करने के लिए एक group किस तरह से बनाना है यह सीखना बहुत ज़रूवी था तो चलिए अब हम पहला question दिखते हैं find the square root of 10 अभी हमें पता होगा कि 10 एक group square नहीं है क्योंकि 4 का square होता है 16 जो 10 से बढ़ा है और 3 का square होता है 9 जो 10 से छोटा है तो हमें यह तो पता है कि 10 एक group square नहीं है पर इसका answer 3 और 4 के बीच में कहीना टईटो होगा तो इसका answer कुछ 3 point something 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 इस तरह से रहेगा so let's say हमें यह square root find करना है up to let's say 2 decimal places क्योंकि कोई न कोई और नंबर आते रहेगा और यह irrational square root होगा so हम infinite numbers को find नहीं कर सकते हैं so let's find the square root of 10 up to 2 decimal places या 3 decimal places जैसे तुम्हें करना रहेगे so उसके लिए हम पहले इस तरह का एक shape बना देते हैं यह division method के लिए बहुत ज़रूर ही रहता है और यहाँ पर हम लिख देए 10 और उसके बाद हम decimal point आ लेगे और उसके बाद क्योंकि हमें दो decimal places तक बनाना है तो हम यह दो zeros का एक group यह दो zeros का एक और दूसर ग्रूप बनाएंगे और एक दो zeros का तीसर ग्रूप बनाएंगे और यह 10 फुल एक particular group के अंदर रहेगा तो क्योंकि हमें two decimal places का answer चाहिए हम point के बाद three numbers search करना चाहिए और वो तीसरा number हमें dictate करेगा कि second number को round up करना है कि वैसा ही रखना है so start करते है सबसे पहला हमारा number है one zero ten तो हमें पता है कि three square nine होता है और four square sixteen होता है तो हम यहां पर लिखेगे three three is a nine इस तरस so three three is a nine इस लिए लिखा क्योंकि one का square one होता है और ten हो से काफी बढ़ा है two का square four होता है ten बहुत बढ़ा है three का square nine होता है ten अब थोड़ा बढ़ा है और four का square sixteen होता है और five का square twenty five होता है so हमें एक ऐसा number यहां पर और यहां पर दोनों जगा पर same number लिखना है कि three three is a nine जो ten से just छोटा हो थोड़ा ही छोटा हो और two two is a four नहीं लिख सकते है क्योंकि उससे बढ़ा three three is a nine है हम four को जा sixteen नहीं लिख सकते है क्योंकि ten फिर उससे चोटा हो जाएगा और sixteen बढ़ा हो जाए so हमें मिलता है three three is a nine यहां पर हम subtract करेगे तो ten minus nine होता है one और यहां पर यही three को add दो three plus three is six और हम यहां पर थोड़ा से gap छोड़ेगे थोड़ा सा place छोड़ेगे यहां पर बहुत जल एक number आने पड़ है और यह decimal point को नीचे उतारने के चगा हम उपर चड़ा देगे और यह दो zeros का हो एक group है उसको 7 में नीचे उतारेगे like this तो अब हमें six के बाद एक number लिखना है let's say 61 हो सकता है 62 हो सकता है 63 हो सकता है कि उसी number से अगर multiply करेगे तो हमें 100 यह 100 से कम number लिखना है for instance 60 के बाद अगर हमें one लिखना है तो हमें one से ही multiply करेगे so one one's are one होता है six one's are six so we're getting 61 जो 100 से कम है और अगर हमें six के बाद यहां पर two लिखना है like this तो मुझे two से ही multiply करना है तो two two's are four होता है और six two's are twelve होता है but this one 24 इससे बड़ा हो जाता है so कहने का मकसर यह था कि यहां पर एक number ऐसा लिखना है कि उसी number से अगर हम multiply करें तो हम्में 100 यह 100 से कम होता है और क्योंके यह एक irrational square root होने वाला है तो हम्में 100 कम ही नहीं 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 लिखेगे so हम यहां पर लिखेगे 61 ones are 61 like this और हम इस और हम इस तो 10-1 is 9 and 9-6 is 3 और यहां पर यही 1 exactly यही 1 form add करेगे 1 plus 1 is 2 थोड़ा सा gap छोड़ देना और फिर यहां पर वो 6 अब हम यह दो zeros को नीचे एक साफ में उता रहेगे like this now हमें कैसा number search करना है कि six two के बाद एक digit आएगी बदा नहीं को digit क्या होने वाली है पर उसी number सा अगर मैं उपर multiply करूँ सो मुझे और हमें 3900 से थोड़ा कम मिलना चाहिए तो देखते हैं क्या हो सकता है six two और वो particular number और उसी number से अभी हमें multiply करना है और हमें मिलना है 39 या उससे कम और यहां से अगर मैं यह दो numbers को कम कर दूँ तो मुझे मिलना है 39 तो six के table में 39 तो नहीं आता है तो six six जा 36 जरू होता है तो six six जा 36 होता है six sevens of 42 होता है तो यहां पर seven तो बिल्कुल भी नहीं आएगा क्योंकि six sevens are 42 तो यह number four two something something हो जाएगा और यहां पर तो अबर पास 39 ही है तो यहां पर definitely seven तो नहीं आया एगा यहां पर six आ सकता है यह हो सकता है कि five पी आता है तो we can private six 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 are thirty six two six are twelve thirteen fourteen fifteen one carry six six are thirty six thirty seven so we are getting three seven five six which is just short than three nine zero zero जैसे मैंने बताया कि अगर मैं यहां पर seven यहां पर seven लिखता है तो six sevens are forty two हो जाता जो 39 अरट से कापी बड़ा हो जाता है so I think six is a proper digit so six यहां पर भी आएगा और यहां पर भी आएगा और यहां पर हम लिखेगे three seven five six और यहां पर हम six को add कर देगा तो six plus six is twelve one carry three six अब एक नमबर यहां पर आने वाल है पर इसके बिल हम यहां पर सफ्रेक्शन कर लें so ten minus six is four nine minus five is also four eight minus seven is one so हमें मिलता है one four four और यह दो zeros को भी हम एक साफ में नीचे उता रहे हैं और यह procedure को हम चालो रखें so 6320 watt को उसी नमबर से अगर हम multiply करें तो हमें मिले one four four zero zero या उससे कम अभी exactly one four four zero zero नहीं मिलेगा तो हमें पता है के ten का square root irrational है so how to search this very fast so again हम यहां पे अगर यह ती नमबर को इग्नोर करें three four two को और unknown को और यहां से भी तीन नमबर को इग्नोर करें तो हमें मिलता है सिर्फ यह 14 और यहां पे मिलता है six so 6320 watt multiply by the same watt gives us 1400 से थोड़ा चोटा नमबर so I mean six twos are 12 होता है so six twos करेंके तो 12 आए गाया होता so let's start with two अगर two नहीं होगा तो one होगा या कुछ और होगा so two twos are four two twos are four three twos are six six twos are twelve yes we are getting 12,000 instead of 14,000 और अगर यहां पे three लिखा होता है जो इसके बाद आता है तो six twos are 18 हो जाता है 18,000 हो जाता है जो इससे काफी बड़ा हो जाता है so I believe it's two यहां पर और two वहां पर भी आएगा और यहां पर आएगा 12,644 यहां पर यह नमबर सब्ट्रेक्ट होगे और वहां पर हम two को add कर देगे two plus two is four two as it is, three as it is, six as it is तो यहां पर सब्ट्रेक्शन भी कर ले ten, nine, और यहां जाता है three, ten minus four is six nine minus four is five three minus six नहीं जाता है तो इसको three कर देगे, इसको 13 कर देगे so 13 minus six is seven and three minus two is one so one, seven, five, six तो हम इसको आगे भी जाली रख सकते हैं तो अभी हमें इसे two decimal places तक ही जानना था so इसका answer आएगा three point one six क्योंकि जो third decimal place है वो five या उससे ज्यादा नहीं है, उससे कम है so it is less than five तो यह six six ही रहेगा, यह six का seven नहीं होता है बर अगर हमें इसे, let's say, three decimal places तक अगर करना होता है so, क्या करते हैं तो और दो zeros का एक pair लगा देते हैं और यहाँ पर और दो zero लगाते हैं और फिर six six के बाद three two four of watt, multiply by the same watt और हमें मिलता यह number या उससे पुरा सकते हैं और इस तरह से हम इसको continue कर सकते हैं, जारी दख सकते हैं याद रखिए क्योंकि यह irrational number ही है remainder कभी भी zero नहीं आखिए अचले एक और इसमपल लिखते find the square root of 231.281 सो सब सब पहले division method का जो structure इसको बना लेते हैं सो यहां पर लिख जेता हूं में 231.281 और लेट से इसको हम 3 decimal places तक point करना चाहिए क्योंकि 3 decimal places तक point करना है मुझे point के बाद 4 digits जाहिए चौथा digit डिजिट करेगा कि 3rd digit बढ़ेगा कि वही रहेगा सो point के बाद 2-2 के group बनाना है तो 28 का एक group 1 अकेला नहीं रहेगा तो एक और 0 डाल का group सो दो groups होगे 2-0 डाल का एक और group और 2-0 डाल का एक और group सो total decimal के बाद 4 groups है यानि कि decimal के बाद 4 decimal places आएगे और वह 4 decimal place decide करेगा कि 3rd decimal place क्या उना है उसी तरह से point के पहले 31 का एक group बनाएंगे और 2 अकेला रहेगा ऐसे समझे लिए कि यह 0-2 है और 0-2 का एक group है और 0-2 और 280 होता है तो 2 अकेला है 31 को हम चलाएगे इसका रसे और यहां पे वहन एड करेगे और यह वह जाएगा 2 अब वैसाही सवा कि 2 के बाद यहां पे क्या नंबर आना चाहिए कि उसी नंबर से अगर हम मल्टिप्लाई करेगे तो हमें मिले 131 यह उससे थोड़ा चोटा नंबर सो इस समफिंग लिए 2 के बाद क्या नंबर हो कि उसी नंबर से हम मिले 131 यह उससे थोड़ा कम सो 2 के टेल मे 13 यह उससे कम कबाद है 2 के टेल में 6 यह 2 6 आ 12 होता है 3 के टेल 6 6 आ 36 3 के टेल 2 6 आ 12 13 14 15 यह नंबर होग बड़ा होता है सो हमें 6 इस कमल नहीं करेके Let's try 5 2 के अ 5 लगाते है और 5 से ही मुटिप्लाई काते 5 5 यह 25 2 के टेल में 2 5 आ 10 11 12 यह इस इस जस्समान 25 5 आ 125 25 सो सब्रेक करते है 11 मैंनस 5 इस 6 2 मैंनस 2 इस 0 1 मैंनस 2 इस 0 यह पर यह 5 को आड़ करना है 5 प्लस 5 इस 10 1 के लिए 2 प्लस 1 इस 3 और यह decimal point को हम उपर चला देगे यह और यह 28 के group को एक साथ में हम नीच उपना रेगे अगे वह पूसेजर कंट्यू करना है 3 0 Watt multiply by the same Watt will give us a little less than 628 so let's find 300 Watt multiply by the same Watt will give 628 a little less so try that 3 2s are 6 3 2s are correct 6 2s is start इसके आसमास दो तूसा इस 4, 0 तूसा इस 0, 3 तूसा इस 6, यह वैं गट इंट लेस देन 628 तू 302 तूसा इस 640. तो तूसा ब्रक्षिन करते है यहां पर करते है अधिशन, 2 प्लस 2 तूस नद पूलिया और अब एक साथ में यह 10 को निचे उता रहे है नो वाट त्युवाई सही हमें 300 and sorry 304 and some number multiply by the very same number to get 2410 or less than that so क्या करें यहां पर तीम इजिट्स को इग्णोर करेंगे तो यहां पर भी हम त्री इजिट्स को इग्णोर करेंगे तो यहां पर तो से काफिका में 2410 so 1 लगाने से भी नंबर बड़ा है यह नंबर चोटा है तो इसे केसे में हमें इस जिरो लगा थे तो यहां पर भी जिरो वहां पर भी जिरो 3040 zeros are is simply a zero और यह पूरे का पूरा नंबर नीचे आजाएगा और यहाँ पर भी हम zero add करेगा आप क्या करने हैं क्योंकि zero plus zero zero करने के बाद थोड़ा gap छोड़ रहा है अब वो नंबर थोड़ा सा बदल जाएगा तो यह नंबर था 3040 अब यह हो जाएगा 30400 something और यह वाले दो दो जिरो से ओ नीचे होता है इस तरह से तो यह नंबर यहाँ पर क्या है तो चेक करते हैं ट्री करते हैं 3040 something multiply by the same something so we get this 24 10 00 so 3 की डिल में 24 कवा प्रता है अब तुम बुलेगे 3 के डिल में 24 क्यों इत गूल रहे है क्योंके एक डो तीन चार चार डिजिस को में इग्रोर कर रहा है यहां से यह दो तीन चार दिजिस को इंग्नूर कर रहा है तो यहां पर 24 आ रहा है, यहां पर 3 आ रहा है, तो 3 के दिलमें 24 का बाफ है, तो एक तो हम यह कर सकते हैं, कि हम यहां पर 8 लगा सकते हैं, क्योंकि 3 8s are 24 होते हैं, यहां हम 7 भी try कर सकते हैं, फिल हम 8 से try कर लेते हैं, so 8 8s are 64, 0 8s are 0, 0 plus 6 is 6, 4 8s are 32, 3 carry, 0 8s are 0, plus 3 is 3, 3 8s are 24, so हमें इन नंबर मिलता हैं, लेकिन से रोडा सा पड़ा है, तो मुझे लगता है 7 से काम बन जाएगा, 3 0 4 0 7, तो 7 70 भाए कर ते हैं, so 7 7 to the 49, 4 carry, 4 7s are 28, 2 carry, 2 as it is, 3 7s are 21, so, यह से छोटा है, 7 और यहां पर भी आएगा 7, और यहां पर आएगा, 2 1 2 8 4 9, और यहां पर 7 at all, so 7 plus 7 is 14, 1 carry, 1 as it is, 4 as it is, 0 as it is, 3 also as it is, तो यहां पर यहां पर कर एक शर्फचा, 10, 9, 9, 10 minus 9 is 1, 9-4 is 5, 9 minus 8 is 1, 0 minus 2 और प्रूजब नहीए, और यहां पर यहां 3, 10, 10 minus 2 is 8, 3 minus 1 is 2, तो हमें मिला 28151 एक और बार आखरी बार क्यों हमें 3 decimal places तक अंसर चाहिए था तो यहाँ पर हमें एक number ढूनना है कि वही number यहाँ पर multiply करें तो we get 2815100 यह 00 को भी हमें नीच ओका रहे हो तो यह देख रहे हो कि बड़ा होते हैं बोद बड़ बड़े नंबस आते हैं पर हमें यहाँ पर आंसर और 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 अकुरेट होते हैं तो वन मोर ताम 3 0 4 1 4 something multiply by the same something and we require 28 15 100 so 3 के डिल में 21 3 के डिल में 21 यह बसे छोटा नंबर का होता है so 3 9s हा 27 होता है so let's start with 9 अगर 9 से में बड़े काने से इससे बड़ा नंबर हो जाएगा so definitely I am 8 से बड़े so 9 9s are 81 8 carry 4 9s are 36 36 plus 8 is 44 1 9s are 9 9 plus 4 is 30 3 4 9s are 36 37 3 as it is and 3 9s are 27 so 2 7 3 7 3 4 1 7 3 7 3 4 1 अभी हम इसको सफ्रेक करना चाहे तो करें क्योंकि हमें तो आप सबिल चुका है so यहां पर भी आएगा 9 यहां पर भी आएगा 9 so इसका जो answer है वो है 15.2079 तो क्योंकि हमें 3 decimal places तब चाहिए और जो 4th decimal place है वो 5 का 5 से बड़ा है तो यह 7 के जगा पे हम उसको round off करके 8 लिखते हैं चलिए हम कंपर भी कर लें calculator से 231.281 और उसका square root find करेंगे तो हमें answer आता है 15.2079 जैसे कि हमें बिला है अफ्कोर्स यह और भी आगे के decimal places है और क्योंकि हमें 3 decimal places तक क्या answer चाहिए था 15.208 इसका answer धो है तक जा सकते का कि अ लिएकर यह था सकता है